Hello guys, welcome back to my channel Code Eater. Code Eater channel में आप सबका स्वागत है और आज हम लोग पढ़ने जा रहे हैं Consensus Protocol के बारे में, जो कि बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक है, तो इसको ज़रूर ध्यान से देखिएगा। तो आइए शुरू करते हैं Consensus Protocol. तो Consensus Protocol शुरू करने से पहले हम लोग ये देख लेते हैं कि हम लोगों ने कौन कौन से टॉपिक कवर कर लिए हैं। तो हम लोगों ने hashing algorithm, immutable ledger, mining, distributed P to P network अभी तक कवर कर लिया है और ये चारों बहुत ही इंपॉर्टेंट पिलर्स हैं जो कि मजबूती, मतलब एक तरह से हमारा बेस है Consensus Protocol के लिए। तो जिन्होंने भी ये सारे वीडियोस नहीं देखे, मैं रिक्वेस्ट करूंगा कि ये चारों वीडियो आप ज़रूर से देख लें, तब इसको वीडियो को देखें, ताकि आपको समझने में Consensus Protocol ज़्यादा आसानी हो, आपका बेस ज़्यादा अच्छे से क्लियर हो सके। ठीक है, तो बेसिकली Consensus Protocol हमें दो तरह से प्रोटेक्ट करता है। एक तो हमें प्रिवेंट करता है अटैक से और दूसरा ये हमारी कंपीटिंग चेन प्रॉब्लम को सॉल्व करता है। अब ये दोनों क्या है मैं डिटेल में अभी बताऊंगा। तो इस वीडियो में फिलहाल हम लोग जो बात करेंगे वो है प्रिवेंट अटैक्स की, और कंपीटिंग चेन प्रॉब्लम के बारे में हम लोग बात करेंगे नेक्स्ट वीडियो में, मतलब इसके पार्ट बी में। तो आइए बात करते हैं प्रिवेंट अटैक्स की और पहले देखते हैं Consensus Protocol के कितने टाइप्स होते हैं। तो बेसिकली Consensus Protocol के मेनली दो दो फेमस टाइप्स हैं, वो है Proof Of Work और दूसरा है प्रूफ ऑफ स्टेक, और बहुत सारे अदर्स भी होते हैं, मगर Proof Of Work हमारे बिटकॉइन में यूज होता है और इसीलिए हम लोग आज Proof Of Work की ही बात करने वाले हैं कि किस तरह से Proof Of Work का Consensus Protocol वर्क करता है हमारे ब्लॉकचेन में। तो अभी तक हम लोगों ने जब अटैक्स के बारे में बात की थी तो हम लोगों ने इम्यूटेबल लेजर, अगर आपने ध्यान से वो वीडियो देखा हो तो याद होगा कि हम लोगों ने बात की थी कि जब कोई भी अटैकर किसी मिडिल नोड पे अटैक करता है, let's say यहाँ पे उसने अटैक किया और उसमें कुछ चेंजेस किए, तो जो उसकी आने वाली नोड्स हैं वो क्या हो जाती हैं, पूरी तरह से चेंज हो जाती हैं, करप्ट हो जाती हैं। Because इसके जैसे ही हम लोग इसमें कुछ भी करप्शन करते हैं तो इसके हैश में चेंज होता है, इसके प्रीवियस हैश में फिर चेंज होता है, तो इसके हैश में चेंज होता है, और इसी तरह से फिर इसके प्रीवियस हैश और हैश में चेंज हो जाता है। तो इससे हमें पता चल जाता है कि हाँ भाई किसी अटैकर ने यहाँ पे अटैक किया है, क्योंकि ये सारी नोड्स कम्युनिकेट करती हैं और कहती है भाई ए तुम्हारे साथ कुछ गड़बड़ हुई है, हमारे पास जो ब्लॉकचेन वो तुमसे मैच नहीं हो रही, तो उसको चेंज करो, और ए को वहाँ पे चेंज करना पड़ता है। और इस तरह से ये पूरा पूरा हमारा प्रोसेस हो जाता है डिस्ट्रीब्यूटेड पी टू पी नेटवर्क के थ्रू और हमारे इम्यूटेबल लेजर के कॉन्सेप्ट के थ्रू। बट अब हम लोग जो देखने जा रहे हैं वो ये देखने जा रहे हैं कि किस तरह से अगर मान लेते हैं कि ए, let's say मान लेते हैं कि ये जो हमारा ए जो माइनर है वो एक अटैकर है। अब उसने क्या किया कि उसने मिडिल की किसी भी नोड को टच भी नहीं किया। उसने क्या किया, उसने लास्ट में ना एक मेलिशियस नोड लगाने की कोशिश की। अगर उसने लास्ट में कोई मेलिशियस नोड लगाने की कोशिश की तो अब आप बताइए यहाँ पे तो वो इम्यूटेबल लेजर का कोई कॉन्सेप्ट आएगा ही नहीं, क्योंकि इसके बाद तो कोई नोड है नहीं। तो अगर ये मेलिशियस है तो हमें पता भी नहीं चल पाएगा, क्योंकि इसके बाद की तो कोई नोड्स नहीं है जो कि हम जिससे अपनी नोड मतलब अपने ब्लॉकचेन को मतलब बी सी ई एफ जाएं और अपनी ब्लॉकचेन को इससे मैच करा पाएं, क्योंकि भाई अब तो कोई भी इसके बाद की नोड ऐसी है ही नहीं जो कि करप्ट हुई हो। तो अब इस पर्टिकुलर केस में कैसे हम डील करेंगे वही हम लोग देखने जा रहे हैं इस Consensus Protocol में।
तो अभी के लिए कैसे ये वर्क करता है, तो पहले इसको हम समझते हैं कि Proof Of Work क्या है, क्यों Proof Of Work कहा जाता है और कहाँ से ये Proof Of Work का टर्म आया। तो होता क्या है कि जब भी लेट्स से ये हमारा स्टार्टिंग का पूरा मॉडल है और अगर कोई माइनर कोई ब्लॉक हमारी ब्लॉकचेन में ऐड करता है, तो एक हमारा माइनर है ए, उसने क्या किया, उसने एक ब्लॉक को ऐड किया हमारी ब्लॉकचेन में। तो इस माइनर ने जब ये ब्लॉक ऐड किया तो माइनर को बहुत ज़्यादा एफर्ट्स लगाने पड़ते हैं, क्योंकि जैसे हम लोगों ने माइनिंग वाले लेक्चर में देखा था, जहाँ पे उन्होंने देखा था कि माइनर्स को एक कंप्यूटेशन, एक कंप्यूटर मतलब एक मैथमेटिकल प्रॉब्लम को सॉल्व करना रहता है, और जब वो मैथमेटिकल प्रॉब्लम सॉल्व हो जाती है तभी जाके एक पर्टिकुलर ब्लॉक माइन होता है। तो जो ये मैथमेटिकल प्रॉब्लम हमारे माइनर्स को सॉल्व करनी होती है, ये बहुत ही ज़्यादा टाइम कंज्यूमिंग होती है, बहुत ज़्यादा एफर्ट्स लगते हैं और साथ ही साथ इसमें इलेक्ट्रिसिटी का भी बहुत ज़्यादा खर्चा होता है, क्योंकि इसमें जो हार्डवेयर की रिक्वायरमेंट होती है उन हार्डवेयर को कूल रखना पड़ता है, तो इसलिए इलेक्ट्रिसिटी का बिल बहुत ज़्यादा आता है हमारे इस ब्लॉकचेन माइनिंग में। और इसीलिए जो ये जो माइनर्स हैं, जब ये मतलब ये मैथमेटिकल प्रॉब्लम सॉल्व करते हैं, मतलब उसका एक तरह से वो प्रूफ दे रहे हैं कि भाई मैंने ये मैथमेटिकल सॉल्व की है तभी मैं ये ब्लॉक ऐड कर रहा हूँ ब्लॉकचेन में, तो इसीलिए ये एक तरह से प्रूफ है उनके वर्क का। इसी तरह से इसको कहा जा सकता है कि ये Proof Of Work है कि हाँ मैंने मैथमेटिकल प्रॉब्लम सॉल्व की, इसी वजह से मैं ये ब्लॉक अपनी इस ब्लॉकचेन में लगा रहा हूँ। और इसी वजह से जो माइनर्स हैं उनको क्या किया जाता है, उनको रिवॉर्ड्स दिए जाते हैं। जैसे कि जब उनको जैसे ही वो ये ब्लॉक माइन करते हैं तो उनको तो पहले एक बिटकॉइन मिलता है एक पर्टिकुलर अमाउंट, और साथ ही साथ जो उन्होंने ट्रांजैक्शन मतलब कि यहाँ पे वो किया है, मतलब कि वेरीफाई किया है, उसके लिए भी उनको एक पर्टिकुलर ट्रांजैक्शन फी मिलती है जो उन्होंने ट्रांजैक्शन हमारी ब्लॉक में एडअप किया है। तो अब इस तरह सोचिए कि अगर माइनर्स यहाँ पे कुछ गड़बड़ करते हैं या फिर कोई मेलिशियस एक्टिविटी करते हैं, होगा क्या कि उनका जितना सारा एफर्ट उन्होंने इस ब्लॉक को इस ब्लॉकचेन में लगाने में लगाया है, एक तो वो वेस्ट जाएगा और प्लस उनको कोई भी इंसेंटिव इस चीज़ का नहीं मिलेगा। तो इसीलिए पहले तो माइनर्स खुद अवेयर होते हैं कि उनको कोई भी ऐसी चीज़ नहीं करनी है जिसकी वजह से उनको इंसेंटिव से भी हाथ धोना पड़े और साथ ही साथ इतना ज़्यादा लॉस उठाना पड़े। तो एक तो ये माइनर्स की अपनी रिस्पॉन्सिबिलिटी हो जाती है। दूसरी चीज़ जो ये वर्क करती है प्रोटोकॉल, वो ये है कि जब भी कोई माइनर कोई ब्लॉक ऐड करता है हमारी ब्लॉकचेन में और वो कहता है कि भाई हमने एक ब्लॉक माइन कर लिया है और ये इन्फॉर्मेशन वो सारी नोट्स को पहुंचाता है, तो नोट्स ऐसा नहीं कि डायरेक्टली उस ब्लॉक को डायरेक्टली अपनी ब्लॉकचेन में ऐड कर लेती है, नहीं, ऐसा नहीं होता। अब क्या होता है कि जैसे ये नोट को पता चलता है कि हाँ एक ब्लॉक माइन हुआ है, तो तुरंत एक एल्गोरिथम रन करती है सारी नोट्स पे, साइमल्टेनियसली एक एल्गोरिथम रन करती है जो कुछ इस तरह की दिखती है और ये हर नोट पे रन करती है, जहां पे मतलब ये चेक किया जाता है कि जो ब्लॉक माइन किया गया है वो एक्चुअली में ऑथेंटिकेटेड है कि नहीं है, कहीं कोई मेलिशियस ब्लॉक तो नहीं ऐड किया जा रहा है हमारी ब्लॉकचेन में। और ये सारी नोट्स, सारी नोट्स का मतलब है कि जैसे ही ए ने ब्लॉक अपना इस ब्लॉकचेन में ऐड किया और ये information B C E F को मिली, तो वो सब क्या करेंगे, पहले चेक करेंगे कि भाई ए जो ये ब्लॉक लगा रहा है वो ब्लॉक सही है भी कि नहीं है, और वो अपनी ब्लॉकचेन में तब तक नहीं ऐड करेंगे जब तक कि वो एल्गोरिथम पूरी तरह से रन नहीं हो जाती। अब ये जो एल्गोरिथम होती है कोई छोटी मोटी एल्गोरिथम नहीं होती, काफ़ी बड़ी एल्गोरिथम होती है, जहाँ पे तो मैंने कुछ स्टेप्स कवर किए हैं, बट ये उससे भी बड़ी हो सकती है। और साथ ही साथ जैसे क्या क्या चेक किया जाता है कि लाइक ट्रांजैक्शन हमारे एम्प्टी तो नहीं है, या फिर प्रीवियस हैश है कि नहीं है। तो ये सारी चीज़ें सही से चेक की जाती हैं और जब वो वेरीफाई हो जाता है तब जाके ये ब्लॉक हमारी ब्लॉकचेन में इंसर्ट होता है। इस तरह से कोई भी ब्लॉक, मतलब इसी तरह से जो मेलिशियस एक्टिविटी है किसी भी अटैकर की या हैकर की, वो रोकी जाती है। पहली कि उसको कोई इंसेंटिव नहीं दिया जाएगा अगर उसने कुछ गड़बड़ की। दूसरी चीज़, जो नोट्स होती हैं, जितनी भी नोट्स होंगी, मतलब एक नेटवर्क में थाउजेंड्स और मतलब लैक्स ऑफ नोट्स भी हो सकती हैं, तो वो पहले नोट्स क्या करेंगी, पहले अपने एंड पे चेक करेंगी कि हाँ ये ब्लॉक जो यहाँ पे इन्हें इंसर्ट किया है वो बेसिकली सही है भी कि नहीं। और जब वो अपने एंड पे ये एल्गोरिथम रन करके उसे चेक कर लेंगी तभी जाके वो उसे अपनी ब्लॉकचेन में ऐड करेंगी। तो इस तरह से Consensus Protocol वर्क करती है, ये प्रिवेंट करती है हमारे अटैक को बेसिकली। अब ये कॉम्पीटिंग चेन कैसे वर्क करता है वो हम लोग आने वाले वीडियो में देखेंगे। बट इससे पहले हो सकता है कुछ लोगों के मन में डाउट आ रहा हो कि ये जो एल्गोरिथम अगर सारी नोट्स रन कर रही हैं तो क्या ये एल्गोरिथम बहुत ज़्यादा टाइम कंज्यूमिंग होती है? मतलब क्या भाई, क्योंकि अब जिस तरह से माइनर ने एक मैथमेटिकल प्रॉब्लम सॉल्व की और उसको इतना ज़्यादा टाइम लगा उसको सिर्फ सॉल्व करने में, मतलब कुछ मतलब दिन घंटे भी हो सकते हैं, कुछ भी हो सकता है, इतना टाइम लग गया उसको। तो क्या ये जो एल्गोरिथम जो बी सी ई एफ चला रहे हैं अपनी नोट्स पे, मतलब अपने ऊपर ये जो ये एल्गोरिथम इतनी बड़ी सी चला रहे हैं, क्या इसको भी करने में बहुत ज़्यादा टाइम लगता है? तो इसका आंसर है बिल्कुल नहीं। ये जो एल्गोरिथम होती है, जब कोई माइनर किसी प्रॉब्लम को जब पहली बार सॉल्व कर रहा होता है तो डेफिनेटली उसको सॉल्व करने में टाइम बहुत ज़्यादा लगता है, बट उसको वेरीफाई करना बहुत ही आसान होता है, कुछ सेकंड्स का ही काम होता है जिसमें वो वेरीफाई हो जाती है। वो कैसे, ये एक एग्जाम्पल समझते हैं। अगर आपने रूबिक्स क्यूब देखा हो तो रूबिक्स क्यूब अगर आपने नहीं देखा तो ये स्क्रीन पे मैं दिखा रहा हूँ कि रूबिक्स क्यूब क्या है। रूबिक्स क्यूब में देखेंगे तो बहुत अलग अलग कलर्स के हमारे मतलब क्यूब्स होते हैं और हमको क्या करना होता है, उनको अरेंज करना होता है इस तरह की सारे कलर्स, मतलब एक रो में जो कलर है वही रो में अलग अलग रो में वो सारे कलर मैच होने चाहिए। अगर ये रेड है तो ये भी रेड, ये भी रेड, ये ब्लू है ये भी ब्लू, ये भी ब्लू, इस तरह से। तो अगर आप ये किसी को सॉल्व करने को देंगे तो हो सकता है उसे घंटे, कुछ दिन या फिर कुछ हफ्ते, कुछ महीने तक लग जाए। बट अगर आपसे कहा जाए कि इसने ये रूबिक्स क्यूब सही से सॉल्व किया है कि नहीं, तो आपको टाइम कितना टाइम लगेगा उसे चेक करने में? आप कहेंगे कुछ टाइम नहीं लगेगा, कुछ सेकंड्स में मैं चेक कर लूंगा। मैं क्या करूंगा, मैं उठाऊंगा रूबिक्स क्यूब, मैं देखूंगा कि भाई ये सारे कलर्स मैच कर रहे हैं कि नहीं, रेड से रेड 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 है कि नहीं, ब्लू ब्लू है कि नहीं, वाइट वाइट है कि नहीं। तो इससे वेरिफिकेशन बहुत ही आसानी से हो जाता है। तो हम लोगों ने क्या देखा बेसिकली Consensus Protocol में, Consensus Protocol प्रिवेंट अटैक करने के लिए सिंपल सा प्रोटोकॉल ये यूज कर रही है। पहले तो वो माइनर्स को रिवॉर्ड करती है सही चीज करने के लिए, अगर माइनर ऐसा नहीं करते हैं तो माइनर्स को इंसेंटिव्स प्लस इंसेंटिव से भी लॉस होना पड़ता है, प्लस उनको इतना ज़्यादा इलेक्ट्रिसिटी बिल और जो हार्डवेयर उन्होंने लगाया उसके लिए भी लॉस करना पड़ता है। और लेट से अगर वो माइनर तब भी है कि नहीं भाई हो जाए लॉस, कोई दिक्कत नहीं है, तब भी ऐसा नहीं कि प्रोटोकॉल सिर्फ उसी पर रिलाई कर रही है। उसने क्या किया, उन्होंने कहा कि भाई जितनी भी नोट्स हैं आपके साथ जुड़ी हुई हैं वो चेक करेंगी कि भाई जो आप ब्लॉक ऐड कर रहे हो वो सही है कि नहीं, ऐसा तो नहीं कि आप कुछ भी ऐड कर दे रहे हो यहाँ पे। तो यही है हमारी Consensus Protocol, जहाँ पे वो प्रिवेंट अटैक्स को किस तरह से प्रिवेंट करती है, ये है।
तो आई होप आपको ये वीडियो समझ में आएगा। कोई भी डाउट हो तो आप उसे कमेंट ज़रूर से करिएगा, मैं उसको ज़रूर से सॉल्व करूंगा। और इसके आने वाले वीडियो में हम लोग देखेंगे किस तरह से कंपीटिंग चेन प्रॉब्लम को सॉल्व किया है Consensus Protocol में, और कंपीटिंग चेन प्रॉब्लम क्या है ये भी हम लोग उसमें ही डिस्कस करेंगे। अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ इसे लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करिएगा, और कोई भी दिक्कत आती है तो ज़रूर से कमेंट करिएगा। तब तक के लिए बाय बाय।